सुमवार को रोयल चलेंजिस बैंगलोर और संराइजस हैदरबाद की टीम आमने सामने थी इस मैस्ट में दोनों टीमों के बल्लेबाजों ने खूप चौके छक्के जड़े पहले बल्लेबाजी करने उत्री संराइजस हैदरबाद ने 20 ओवर में 3 विकेट पर 287 जनों का स्कोर बनाया संराइजस हैदरबाद के बल्लेबाजों ने 94 और 22 छक्के जड़े रॉयल चैलेंजस बैंगलोर के बल्लेबाज दिनेश काश्टिक ने सीजन का सबसे लंबा छक्का लगाया इस विकेट कीपर बल्लेबाज ने 108 मीटर लंबा छक्का जड़ा लेकिन क्या आप जानते हैं इस सीजन का सबसे लंबा छक्का जड़ने वाला टॉप फाइफ बल्लेबास कौन है लखना उस उपर जाइंट्स के निकोलस पूरन और कोलकता नाइट राइडर्स के बल्लेबास वंकटेश आयर ने 106 मीटर लंबा छक्का जड़ा है इस अराऊ दोनों बल्लेबास सायोग तुरूप से दूसरे नंबर पर काबिज है वहीं इसके बाद मुंबई इंडियन्स के बल्लेबास एशान किशन का नंबर है ईशान किशन ने सन्राइजेज हैधरबाद के खिला 103 मीटर का लंबा छक्का लगाया है